नमस्कार, राष्ट आजकल में आपका स्वागत है, आज हम मौझूद है बोपाल के करोध के पास संजीव नगर से जो नया रोड अभी चालू हुआ है, संजीव नगर से लाल घंटी तक आप देख सकते हैं कि ये नया रोड भी चालू हुआ है, और ये रोड के बनने से के बाद कुछ सालों की मेहनत के बाद यहां पर रास्ता बनने का जो मामला रास्ता जो बना वो किलियर हुआ है तो अब रक्षा बोपाल में संजीव नगर से नेवी लाल ग्राटी तक 40 साल से एट की सड़क आखिरकार मंगलवार को जनता को सोब दी गई मुख्य मंद्री डाक्टर मोहन यादव ने इसका लोकारपन किया ऐसा पहली बार हुआ जब सेना की जमीन पर राजय सकार ने भूरजन किया है क्योंकि ये सड़क मिलिटरी अरिया से निकलती है रक्षा मंत्रालाय से मंजूरी के लिए मंत्री विश्वा सारंग 16 साल में 4 रक्षा मंत्रियों से मिले और अयोद्या वाइपास से लाल खाटी के लिए 7 किलोमेटर की जगा 4 किलोमेटर की दूरी तए करनी होगी कुछ इलागों में जाम होने पर एरपोर्ट पोजने में भी आदा समय लगेगा 3.8 किलोमेटर लंबी सड़क को 5 करण रुपे खर्च से बनाया गया है पवन होम्स, दौर्गा धाम, करोद और अयोद्या वाइपास के लोगों को इस सड़क का सीज़ा सीज़ा लाब पहुचेगा सर रात में तो सही तोड़ा डरता लगता है तो और उचक के तुमारे एक ली लेडिस भाई ये निकल नहीं पाती है गाड़ी गोड़ा कुछ मिल नहीं पाता है और इधर दिन में तो ठीक लगता है स्लाइट माइट भी कुछ नहीं है इस पर खंब लग जाए तो और भी अच्छा है तर थोड़ा इंतजार तो कर रहे है कितने दिन से कर रहे है कि चड़ों में भगे हैं फिर बड़ी मुस्कल से रोट बना है आप अज़िए यह संजीव नगर करोनी यह रोट देखिए यह संजीव नगर करोनी यह यह रोट यह से शुरू हुआ है यह रोट गया है सीधा लाल गाटी तो यह इस रोट से यहां रहने वाले द्वार का धाम पवन हॉम्स करोद आयोध्या भाइपास के लोगो को कम से कम 4-7 किलो मीटर का फरक पड़ेगा जो के एयरपोर्ट रोट और एयरपोर्ट रोट से यह रोट से यहां के रहे वाद से काफी फाइदा होगा